हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। Welcome back to the online learning platform of BHU Pathshala. दोस्तों, मैं हूं आपकी एजुकेटर स्मिता और आज है हमारा सिलेबस का वीडियो। ओके, तो सिलेबस किसका है, किस सब्जेक्ट का है, ये सब हम आगे बात में बात करेंगे। उससे पहले मैं आप लोगों से बीए एंट्रेंस से रिलेटेड कुछ बातें करना चाहती हूँ, ठीक है। तो देखिए बच्चों, जो बीए का एंट्रेंस होता है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का, वो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। कहने का मतलब है कि बच्चों के मन में जो आता है कि यार बहुत टफ होता है, हम कैसे क्रैक करेंगे, तो ऐसी कोई चीज़ नहीं होती है। अगर आप पॉजिटिव थिंकिंग के साथ, ठीक है, और रेगुलर वे में अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखते हो, तो I am damn sure that you will get hundred percent selection in Banaras Hindu University. Okay, लेकिन इसके लिए भी शर्त यह है कि हमारे चैनल से जो भी वीडियोस आपको प्रोवाइड कराई जा रही हैं, ठीक है, रेगुलर वे में उन वीडियोस को देखो, उसकी नोट्स बनाओ और हर वक्त उसका रिवीजन करते रहो। सिर्फ इतना करना, आपको कहीं से एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पे जो चीज़ें आपको पढ़ा रहे हैं that is sufficient for your entrance level exam. Okay, तो आप लोग कहीं फालतू की बुक्स पे मत जाओ, क्योंकि अगर तरह तरह की बुक्स लेके बैठोगे ना तो आपके पास काफ़ी सारे कंटेंट्स हो जाएंगे रिवीजन के टाइम के वक्त, और आपको लगेगा यार अब तो हमसे रिवीजन हो ही नहीं पाएगा, ठीक है। देखो, अगर किसी को सक्सेसफुल होना है, कोई भी स्टूडेंट टॉपर कब बनता है? जब उसके पास उसका एक लिमिटेड कंटेंट हो, ठीक है। अगर आपके पास लिमिटेड कंटेंट है और उतने को ही पढ़ के आप अपने एग्जाम देने जा रहे हो, तो आप कहीं ना कहीं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही ही कर कर आओगे, ठीक है। और दूस-, दूसरी बात मैं ये बताना चाहती हूँ कि जैसा कि आप जानते हो कि जो एंट्रेंस हमारा बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का होता है, उसमें वन बाई थर्ड की नेगेटिव मार्किंग होती है। देखो, नेगेटिव मार्किंग चाहे वन बाई थर्ड की हो, चाहे वन मार्क्स की हो, टू मार्क्स हो, कितने की भी हो नेगेटिव मार्किंग, नेगेटिव मार्किंग हमेशा नेगेटिव मार्किंग ही रहती है, ठीक है। तो आपको एंट्रेंस में कभी भी तुक्का लगाकर नहीं आना है। हाँ, तुक्का लगाने का एक तरीका ये है कि आप एलिमिनेशन राउंड प्ले करो। देखो, जैसे कि चार ऑप्शंस किसी क्वेश्चन से संबंधित दिए हुए हैं, ठीक है। अब उस क्वेश्चन को देखो, उस क्वेश्चन से रिलेटेड अगर आपको कोई पॉइंट याद आ रहा हो जो इन चार ऑप्शंस में से मिलता जुलता हो, तो उसी ऑप्शन को टिक करो। लेकिन ये एलिमिनेशन राउंड आप तभी प्ले करो जब आपके सारे के सारे जो आपको क्वेश्चंस आ रहे थे वो आपने कर लिए हों, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप नंबर वन क्वेश्चन किया, आपको आ रहा था, नंबर टू नहीं आ रहा था, तो वहीं से एलिमिनेशन राउंड प्ले करना शुरू कर दिया, ऐसा बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। पहले आपको जितने क्वेश्चंस आ रहे हैं उन्हें करो, और उसके बाद फिर जो रिमेनिंग क्वेश्चंस बचते हैं उसमें से देखो आप कौन-कौन से क्वेश्चंस को एलिमिनेशन राउंड के थ्रू सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ओवरऑल यही तरीका होता है। और तीसरी बात मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि देखो, अब तो मेरी नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर से जियोग्राफी, आज मैं जियोग्राफी का ही सिलेबस लेकर आई हूँ, तो नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर से मेरी रेगुलर वीडियो हमारे चैनल पे दी, दी जाएंगी आपको। तो आप क्या करोगे कि एक अपना टाइम टेबल बना लो, ठीक है। जैसे मेरे वीकली करंट अफेयर्स की वीडियोस आते हैं हफ्ते में एक बार, या तो संडे या तो मंडे में आते हैं, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों का आप टाइम टेबल बनाओ और आज जो मैं सिलेबस आपको दे रही हूँ उस सिलेबस को आप एक पेज पे राइट डाउन करके आप जहाँ कहीं भी अपनी पढ़ाई रोज़ करते हो वहाँ की वॉल पे इसे पेस्ट कर दो, ठीक है। पेस्ट करने से क्या होगा कि जब कभी भी आपका मन पढ़ाई में नहीं लगेगा तो आप क्या करोगे कि आपका माइंड बार बार उस सिलेबस को जब देखेगा ना तो वो हिट करेगा कि भाई हमें पढ़ना है, वो आपको फोर्स करेगा, ठीक है। तो ओवरऑल कहने का मेरा मतलब क्या है, I think आप समझ गए होगे, ठीक है। और दूसरी चौथी बात कि जब भी आप उस रास्ते से जहाँ कहीं भी आपने अपने वॉल पे पेस्ट किया है अपने सिलेबस को, जब भी वहाँ से आप गुजरोगे तो बार बार आपको सिलेबस दिखेगा और कहीं ना कहीं आप वापस से आके पढ़ाई करने के लिए बैठ जाओगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग फॉलो करो। यही सारी टिप्स होती हैं एक एंट्रेंस एक एंट्रेंस का टॉपर बनने के लिए। और दिमाग में बैठा लो कि हमें फोड़ना है एंट्रेंस, ठीक है। फोड़ना है मतलब कि हंड्रेड परसेंट हमें सिलेक्शन लेना ही है, ठीक है। तो चलिए बिना देरी किए हुए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखो, हमारा जो ज्योग्राफी का सिलेबस है, मैं ज्योग्राफी की सिलेबस की नहीं बात करती हूँ, इसके साथ साथ जितने भी सब्जेक्ट्स के सिलेबस हमारे इस चैनल पे आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, ये टेन ईयर की क्वेश्चन पेपर की एनालिसिस के आधार पर बनाया गया है, ठीक है। हिंदी भाषी छात्रों, अगर आपको कोई भी दिक्कत हो वीडियो को समझने में तो कमेंट सेक्शन में बेझिझक होकर उसे राइट डाउन करो। I am trying my best to solve your problems, okay. देखो, दूसरा फीचर हमारे सिलेबस का ये है कि हमने पिछले पाँच साल के BHU BA entrance के जो टॉपर्स रहे हैं उनके गाइडेंस के अंडर में अपना ये सिलेबस तैयार किया है। तो आप समझ ही सकते हो कि हम आपको लिमिटेड चीज़ें प्रोवाइड करा रहे हैं और वही चीज़ें आपको दे रहे हैं जो कि एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से पूछी जाती हैं, ठीक है। एडिशनल चीज़ें, एक्स्ट्रा चीज़ें उतना ही पढ़ो जितना कि आपका माइंड ग्रास्प कर ले। ज़्यादा पढ़ोगे तो फिर रिवीजन के टाइम में प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। तो ये है हमारे सिलेबस के फीचर्स। देखिए, ज्योग्राफी में आपको क्या क्या चीज़ें आपको पढ़नी है, एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से यही सारे टॉपिक्स आते हैं। पहला है सोलर सिस्टम। अभी देखो मैं इंग्लिश में बोल रही हूँ, अभी आगे मेरी हिंदी में भी वीडियो आ रही है, ठीक है, तो धैर्य बना के रखिए आप लोग। दूसरा टॉपिक होगा universe plus structure and movement of the earth. आगे मैं एक्सप्लेन करूंगी कि हर एक टॉपिक में क्या क्या चीज़ें आपको पढ़नी है, जिससे कि आपको एक क्विक रिव्यू मिल जाए कि हाँ मैम ने कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं है जो छोड़ा है। और उसके बाद भी अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई टॉपिक हम भूल गए हैं तो आप उसे भी राइट डाउन कर देना, हम वो भी आपको वीडियो के थ्रू पढ़ा देंगे, ओके। तीसरा है अर्थक्वेक्स एंड वॉल्केनोस। वॉल्केनोस उसके बाद इसमें देखो एक्टिव, डॉर्मेंट और एक्सटिंक्ट तमाम तरह के ज्वालामुखी होते हैं, तो इनके बारे में भी हमें पढ़ाई करनी है। उसके बाद है एटमॉस्फेयर, फिर कंटिनेंट्स पढ़ना है, ओशंस पढ़ना है, माउंटेन्स एंड पीक्स पढ़ना है, इंट्रोडक्शन टू इंडिया पढ़ना है, इंडियन एग्रीकल्चर के बारे में पढ़ना है, सॉइल एंड इट्स टाइप यानी मिट्टी और उसके कितने प्रकार होते हैं, रिवर्स ऑफ इंडिया, और इसके साथ साथ मैंने ब्रैकेट में लिखा है कि वर्ल्ड की जो फेमस रिवर्स हैं उनके भी बारे में हमें पढ़ाई करनी है। उसके बाद जो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स होते हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। वाटर स्टेट्स यानी जल संधि जो होती है उसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद national parks, wild life sanctuary, biosphere reserves के बारे में पढ़ना है। जो फेमस लेक्स हैं वर्ल्ड की उनके बारे में पढ़ाई करनी है। उसके बाद भारतीय जनसंख्या जो कि जनगणना के अकॉर्डिंग बताया जाता है उसके बारे में पढ़ना है। उसके बाद भारत में जो प्रमुख जनजातियां यानी इंडिया की जो फेमस ट्राइब्स स्टेट्स में पाई जाती हैं उनके बारे में हमें पढ़ाई करनी है। ओके, अब देखो मैंने यहाँ पे लाया बाइलिंगुअल एक सीरीज़ है ये, ठीक है। इसमें क्या है कि मैं ये भले ही इंग्लिश में लिखा है लेकिन हिंदी में भी इन सारी चीज़ों को आपको बताऊंगी, तो आप लोग जो लोग हिंदी में लिख रहे हो उसे हिंदी में नोट डाउन कर लेना। ओके, वैसे तो I think आपको जो हिंदी के स्टूडेंट्स हैं उन्हें भी ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। इतना तो वो इंग्लिश पढ़ ही लेते हैं, और ऐसा नहीं है कि हिंदी के स्टूडेंट्स इंग्लिश नहीं जानते, वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से इंग्लिश जानते हैं, बस कुछ वर्ड्स होते हैं जो कि वो भूल जाते हैं। ओके, तो don't be worry. देखो पहला टॉपिक है सोलर सिस्टम। तो सोलर सिस्टम में हमें क्या पढ़ना है, complete description about all the members of the solar system. Solar system यानी सौर मंडल। सौर मंडल में कितने ग्रह होते हैं, कितने उपग्रह होते हैं। इसके बाद जो बड़े-बड़े पत्थर होते हैं जिसे इंग्लिश में एस्टेरॉयड मीटियोर्स कहा जाता है, जो हमारे जो हमारा मार्स प्लैनेट है यानी मार्स ग्रह और जो वो जुपिटर है यानी बृहस्पति ग्रह, उन दोनों के बीच यानी मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच में जो एक पत्थरों की एक बेल्ट मिलती है जिसे इन इंग्लिश एस्टेरॉयड बेल्ट कहते हैं, उसके बारे में भी हम पढ़ाई करेंगे। ओके, नेक्स्ट है यूनिवर्स और है structure and movement of earth. Universe में यानी कि हम ब्रह्मांड के बारे में पढ़ेंगे कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई, किस थ्योरी के माध्यम से यूनिवर्स का ओरिजिन के यूनिवर्स के ओरिजिन की थ्योरी को एक्सप्लेन करते हैं, उस थ्योरी के भी बारे में पढ़ेंगे। ओके, इसके साथ साथ हम पृथ्वी का स्ट्रक्चर यानी बनावट कैसी है, उसकी चाल कैसी है, इन सारी चीज़ों के भी बारे में पढ़ेंगे। अब देखो इस टॉपिक में क्या क्या सब टॉपिक्स हैं, ठीक है। तो इसमें आपको पढ़ना होगा गैलेक्सी के बारे में, बिग बैंग थ्योरी, ये एक ऐसी थ्योरी है जिसके माध्यम से यूनिवर्स के ओरिजिन के बारे में डिस्क्राइब करा गया है। ओके, उसके बाद हमें पढ़ना होगा स्टार्स के बारे में, यानी तारे और तारों का जो पैटर्न होता है, जिस डिज़ाइन में वो अरेंज होते हैं हमारे ब्रह्मांड में, उसे कॉन्स्टिलेशन कहते हैं और उसके बारे में भी हमें पढ़ना है। फेमस कॉन्स्टिलेशंस पढ़ने हैं, ठीक है। कॉमेट्स क्या होते हैं, ये सन के अराउंड में घूमते हैं। उसके बाद नेबुला क्या होता है ये भी पढ़ेंगे। उसके बाद अर्थ की शेप साइज कैसी है, लैटिट्यूड यानी अक्षांतर देशांतर के बारे में पढ़ना है।
रोटेशन रिवॉल्यूशन के बारे में पढ़ना है। हीट जोन्स, ठीक है, तीन हीट जोन्स होती हैं, ये भी मैं बताऊंगी आपको। आ, हिंदी में क्या कहते हैं अभी मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन जब हमारी रेगुलर वे में वीडियोस आएंगी तो मैं उसे पूरी तरह से बाइलिंगुअल ही बना के लाने वाली हूँ, ठीक है। उसके बाद सोलस्टाइस के बारे में पढ़ेंगे। इक्लिप्सेस यानी इक्लिप्सेस क्या होते हैं, जो ग्रहण लगते हैं, यानी चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे crust, mantle and core, most important topic है। अक्सर क्वेश्चन पूछ देता है कि हमारे जो अर्थ की तीन भागों में जो हमारे लेयर्स डिवाइड हुई हैं earth, crust, mantle, core, crust में किस तरह के मिनरल्स पाए जाते हैं, मेंटल में किस तरह के मिनरल्स हैं, कोर में किस तरह के, ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे रॉक्स, ठीक है। तीन तरह की रॉक्स होती हैं, igneous, sedimentary, metamorphic. Okay, igneous जो कि वॉल्केनोज में जो लावा निकलता है उसके ठंडे होने की वजह से बनती हैं। सेडिमेंट्री जो होती हैं, जो जीवाश्म होते हैं यानी फॉसिल्स जो होते हैं, और रेगुलर वो लेयर बाई लेयर एक के ऊपर एक डिपॉजिट होने लगते हैं, तमाम कंकड़ पत्थर आके उसके ऊपर कलेक्ट होते हैं, तो उसकी वजह से जो रॉक बनती है उसे सेडिमेंट्री कहते हैं। फिर मेटामॉर्फिक, तो ये सारे टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं। अर्थक्वेक्स और वॉल्केनो यानी भूकंप और ज्वालामुखी के बारे में पढ़ेंगे। बेसिकली हम इसमें फेमस ज्वालामुखी के ही बारे में पढ़ेंगे कि विश्व में कौन सा प्रसिद्ध ज्वालामुखी कहाँ पर पाया जाता है और कितने तरह के ज्वालामुखी होते हैं। पहले मैंने बताया ना इसके पहले वाली स्लाइड में एक्सटिंक्ट, डॉर्मेंट, एक्टिव वॉल्केनो होते हैं, तो उन सारे के बारे में पढ़ना है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारा जो माउंट फ्यूजियामा है जापान में पाया जाता है, वो किस तरह का वहाँ पे वॉल्केनो है, वो किस तरह का है, यानी एक्टिव है, एक्सटिंक्ट है, डॉर्मेंट किस तरह का है, ये पढ़ना होगा। ओके, क्वेश्चन आता है एग्जाम में, कोई भी आपको वॉल्केनो का नाम देगा और पूछ देगा कि ये बताओ कि ये किस टाइप का वॉल्केनो है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी हम आपको बताते रहेंगे वीडियोज़ में। उसके बाद सिस्मिक वेव्स क्या होती हैं, यानी ये एक तरह की वेव होती है जिससे कि अर्थक्वेक जब आता है तो यही निकलती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों के भी बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद एटमॉस एटमॉस्फेयर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। एटमॉस्फेयर में कितने परतें होती हैं, ठीक है। हमारा जो अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है वो कई सारी परत से मिलकर बना हुआ है, तो उसके बारे में पढ़ना है। उसके बाद एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में पढ़ेंगे, फिर विंड और उसके कितने प्रकार होते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट वहाँ पे हमने पढ़ा कि कंटिनेंट्स यानी महाद्वीपों के बारे में पढ़ना है, ठीक है। महाद्वीप में भी हम सिर्फ महाद्वीप में यानी जो कंटिनेंट्स होते हैं उसमें जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं जीके पॉइंट ऑफ व्यू से, सिर्फ उससे ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। डीप में नहीं जाना है, सिर्फ इस टॉपिक को ऊपर ऊपर से पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है ओशंस, ठीक है, यानी महासागर। कितने तरह के महासागर हमारे विश्व में हैं, प्रशांत महासागर है, आर्कटिक महासागर है, तमाम इस तरह के महासागर हैं, तो इनके भी फैक्ट्स पर ही हमें फोकस करना है, ओके। उसके बाद माउंटेन्स एंड पीक्स यानी पहाड़ और चोटियाँ, कितने तरह के पहाड़ पाए जाते हैं, प्रमुख कौन-कौन से पहाड़ विश्व के किस देश में कहाँ पर स्थित हैं, यानी famous mountains where they are located in the particular country of the world. Okay, तो ये पढ़ना है। उसके बाद पठार यानी प्लेट्यूज के बारे में पढ़ना है और कितने फ्ले-, किस कि, कितने तरह के फेमस प्लेट्यूज हैं जो कि इंडिया में पाए जाते हैं, ठीक है। इसमें हम पढ़ेंगे सबसे ऊंचा प्लेट्यू यानी सबसे ऊंची पठार विश्व में कहाँ है, इंडिया के सबसे ऊंचे फेमस प्लेट्यू कौन सा है, सबसे डीप मतलब सबसे कम ऊंचाई वाला प्लेट्यू कौन सा है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद है इंट्रोडक्शन टू इंडिया यानी भारत का परिचय। इसमें हम क्या पढ़ेंगे, भारत की पूरी लैंड एरिया के बारे में पढ़ेंगे कि वो कितना ज़मीन कवर करता है विश्व का। ओके, उसके बाद हम इसमें फिजिकल डिवीज़न ऑफ इंडिया पढ़ेंगे। इसमें पढ़ेंगे कि जो हमारा उत्तर, उत्तरी दिशा में भारत को कौन से पहाड़ों की श्रृंखला घेरती है, ठीक है, वो है हिमालयन पहाड़ों की श्रृंखला है, यानी हिमालयन माउंटेन रेंजेस घेरती है। तो उस हिमालय माउंटेन रेंज कितने तरह के माउंटेन्स, यानी वो तीन पार्ट्स में डिवाइड है ना, ग्रेटर हिमालय, मिडिल हिमालय, फिर शिवालिक हिमालय, तो इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और हर एक, हर, हर एक टाइप के हिमालय में सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है, सबसे लॉन्गेस्ट रेंज कौन सी है, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। उसके बाद ग्रेट नॉर्दर्न प्लेन के बारे में पढ़ेंगे, यानी उत्तरी जो भारत है ये पूरा नॉर्दर्न प्लेन में आता है, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। उसके बाद ग्रेट पेनिनसुलर प्लेट्यू, यानी हमारा जो दक्षिण भारत है उसे पेनिनसुलर इंडिया भी कहा जाता है, वहाँ के जो, वहाँ का जो फेमस पठार है यानी फेमस प्लेट्यू डेक्कन प्लेट्यू है, तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। ओके, उसके बाद है कोस्टल प्लेन, यानी कि समुद्री किनारों पे बसे हुए जो हमारे स्टेट्स हैं उनके जो किनारे हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद ग्रेट इंडियन डेजर्ट, हमारे यहाँ सिर्फ एक ही रेगिस्तान है, that is Thar रेगिस्तान, ठीक है। तो थार डेजर्ट के बारे में पढ़ेंगे, वहाँ पे एकमात्र कौन सी नदी पाई जाती है इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद आइलैंड ग्रुप, यानी इंडिया का कितना, कितने द्वीप महासागरों में हैं, ठीक है। तो दो ही है वैसे, अंडमान एंड निकोबार द्वीप है यानी अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, और उसके बाद लक्षद्वीप आइलैंड, ठीक है। तो इसके बारे में हमें थोड़ा सा फैक्ट्स पे फोकस करना होगा। उसके बाद एग्रीकल्चर इन इंडिया, यानी भारत में खेतीबाड़ी कैसे होती है, कितने तरह की खेतीबाड़ी होती है। उसके बाद भारत में कितने तरह के फसल पाई जाती हैं इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। भारत के किस राज्य में कौन सी प्रमुख फसल होती है इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद most and most important topic that is green revolution, यानी हरित क्रांति, ठीक है। तो ग्रीन रिवॉल्यूशन के जनक कौन है, यानी ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर किसे कहा जाता है इंडिया में, और पूरे विश्व में ग्रीन रिवॉल्यूशन का फादर किसे माना जाता है इसके बारे में पढ़ेंगे। ओवरऑल हम ग्रीन रिवॉल्यूशन में फैक्ट्स पर फोकस करेंगे। ओके, नेक्स्ट है सॉइल। सॉइल में क्या पढ़ना है, कितने तरह की मिट्टी होती है, कितने प्रकार की होती है, भारत के किस राज्य में कौन सी प्रमुख मिट्टी पाई जाती है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम ये पढ़ेंगे कि कौन सी प्रमुख फसल यानी कौन सी मेजर क्रॉप किस तरह की सॉइल में उगाई जाती है और कौन सी सॉइल किस तरह के मिनरल यानी किस तरह के खनिज खनिज पदार्थों से बनी हुई है, इसके बारे में भी हम फोकस करेंगे। उसके बाद रिवर्स ऑफ इंडिया यानी भारत में जो प्रमुख नदियां हैं, तो देखो दो पार्ट्स में हमारे भारत की जो नदियां हैं वो बटी हुई हैं। एक हिमालय ड्रेनेज सिस्टम यानी हिमालय पर्वत से जो निकलती हैं जो नदियाँ उनके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद पेनिनसुलर ड्रेनेज सिस्टम यानी दक्षिण भारत में जो प्रमुख नदियां निकलती हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। सिर्फ और सिर्फ मेजर जो फेमस रिवर्स हैं उनके बारे में ही हमें डिस्कस करना, लाइक इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, बस इनके फैक्ट्स पे हम फोकस करेंगे। इनकी जो ट्रिब्यूटरीज होती हैं यानी जब बड़ी बड़ी नदियां छोटी छोटी नदियों में बढ़ जाती हैं तो उन छोटी नदियों के बारे में बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ फैक्ट्स पे फोकस करना है। बार बार मैं नाम ले रही हूँ फैक्ट्स, तो आप सोच सकते हो मैं क्यों बार बार वो नाम ले रही हूँ, ठीक है। उसके बाद है मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स यानी हमारे यहाँ पे किस तरह के डैम बनाए गए हैं, कौन कौन से फेमस डैम हैं इंडिया में, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। यानी कि डैम्स, कौन सा डैम किस स्टेट में है ये पढ़ेंगे और किस नदी के ऊपर बनाया गया है ये पढ़ेंगे। भारत में सबसे ऊंचा डैम कौन सा है, सबसे पुराना डैम कौन सा है, विश्व में सबसे ऊंचा डैम, सबसे पुराना डैम, ये सारी चीज़ें इसमें डिस्कस होंगी। उसके बाद वाटर स्टेट यानी जल संधि, सिर्फ और सिर्फ विश्व की जो प्रमुख जल संधियाँ यानी मेजर जो वर्ल्ड वाटर स्टेट्स हैं वर्ल्ड की, सिर्फ वही डिस्कस करेंगे। लाइक पाल्क स्ट्रेट ये कहाँ पर है, श्रीलंका और इंडिया के बीच में। उसके बाद लग्जन स्ट्रेट है, डंकन स्ट्रेट, ये तमाम तरह की जो स्टेट्स हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बाद इंडियन पॉपुलेशन यानी भारतीय जनसंख्या, ये देखिए जो भारतीय जनसंख्या है हमें 2011 में जब हमारी लास्ट जनगणना हुई थी इंडिया की, यानी लास्ट सेंसस जब हुई थी, तो उससे जो फैक्ट्स निकल के आए थे, लाइक इंडिया में सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट किस स्टेट में है, सबसे लोएस्ट लिटरेसी रेट यानी साक्षरता दर कहाँ पे सबसे ज़्यादा है, सबसे कम है। उसके बाद कहाँ पे बच्चे, छोटे बच्चे, नवजात शिशु कहाँ पे पैदा होते ही मर जाते हैं, जिसे हम इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कहते हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे, कहाँ सबसे कम मरते हैं, I M R इसे कहा जाता है। उसके बाद एम एम आर यानी मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, यानी हमारी माताएँ जो हैं नवजात शिशु को जन्म देने के बाद कौन तुरंत मर जाती हैं, ठीक है, कहाँ पे सबसे ज़्यादा मैटरनल मोर्टेलिटी रेट होता है, कहाँ सबसे कम होता है, ये सारी चीज़ें इसमें डिस्कस करना है। ओवरऑल इसमें भी हमें फैक्ट्स पर ही फोकस करना है। उसके बाद लास्ट टॉपिक आपका है ट्राइब्स ऑफ इंडिया, यानी इंडिया में जो फेमस ट्राइब्स यानी भारत में जो प्रमुख जनजातियां पाई जाती हैं, कौन से स्टेट में कौन सी ट्राइब है, यानी कि कौन से राज्य में कौन सी प्रमुख जनजाति पाई जाती है, इसके बारे में डिस्कस करना है। लाइक गोंड कहाँ पे पाई जाती है, थारू ट्राइब कहाँ पे पाई जाती है, तो ये सारी चीज़ों पे हमें फोकस करना होगा। ओके, लास्ट में देखिए मैंने नोट्स में भी लिखा है कि if needed additional topic will be added, यानी भविष्य में अगर कोई भी विषय हमें लगता है कि exam exam point of view से इंपॉर्टेंट है तो हम उसे ऐड करेंगे। और अगर आपको भी लगता है कि हाँ मैम ने कोई ऐसा टॉपिक छोड़ दिया है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में राइट डाउन करना, हम उसे अपने सिलेबस में ऐड कर देंगे, ठीक है। लेकिन अगर हमें वो लगेगा कि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है तभी, ठीक है, एडिशनल टॉपिक्स वही ऐड होंगे जो कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है।
उसके बाद लास्ट में मैं यही कहना चाहूँगी कि आप लोग को आज सिलेबस तो मैंने दे ही दिया, अब आप लोग अपने माइंड को एकदम रेडी कर लो पढ़ने के लिए, क्योंकि नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर से हमारी रेगुलर क्लासेस चलेंगी। और अगर अभी तो हमारे चैनल में एडमिशन हो रहा है, उसमें रजिस्ट्रेशन कराया जा रहा है, तो आप जल्दी से जल्दी जाके अपना रजिस्ट्रेशन करा लो, जिससे कि आपको एक वीडियो जो है वो डेली डेली फॉर्म में आपको प्रोवाइड कराई जाए। और इसके साथ साथ हमारा एक नया ऐप भी लॉन्च हुआ है जिसका नाम है U Pathshala ऐप, ठीक है। तो U Pathshala ऐप को भी डाउनलोड कर लो, यहीं पर आपको सारी वीडियोस मिलेंगी। इसके साथ साथ जो भी हम पढ़ाएंगे उसकी पीडीएफ्स जो हैं आपको टेलीग्राम या फिर U Pathshala के ऐप पर मिल जाएगी, ठीक है। हम आपको पढ़ाने के बाद रोज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे, आप उस पर क्लिक करना और वहाँ से जाकर आप अपना PDF डाउनलोड कर लेना। ओके, सो थैंक यू बच्चों for seeing my video. Bye bye, take care.